नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है एक नए इंटरेस्टिंग video में। दोस्तों आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि जिला न्यायालय आखिर होता क्या है और इसका कार्य क्षेत्र कहाँ तक होता है। दोस्तों इससे पहले के वीडियोस में हमने आपको सब डिविजनल कोर्ट्स दिखाया था तथा उसके बारे में बताया था। इसके अलावा हमने आपको सुप्रीम कोर्ट के बारे में भी बताया था। दोस्तों अगले video में हम आपको High Court के बारे में डिटेल में बताएंगे। चलिए शुरू करते हैं आज का इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि District Court के बारे में है। दोस्तों जिला न्यायालय, जैसा कि नाम से स्पष्ट होता है कि ये पर्टिकुलर जिले के लिए न्यायालय बनाया जाता है, वो जिला न्यायालय कहलाता है। दोस्तों ये जिला न्यायालय उस पर्टिकुलर क्षेत्र के भौगोलिक आधार पर तय किए जाते हैं और उस क्षेत्र में प्राथमिक ट्रायल इस कोर्ट के माध्यम से किया जाता है। दोस्तों भारत में जिले स्तर पर ये अदालतें तो हैं ही, इसके अलावा United States of America, Australia तथा ऐसी विभिन्न देशों में इस तरह के जिला न्यायालय बनाए गए हैं। दोस्तों जहां तक यूनाइटेड स्टेट्स की बात है, वहां पर टोटल 94 डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स हैं जो कि सिविल तथा क्रिमिनल केसेस को हैंडल करती हैं, जो कि उसके उस क्षेत्र के तहत, उस jurisdiction के तहत आती हैं। दोस्तों बात करें भारत के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स की, तो भारत में जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स हैं वो निचली अदालतें मानी जाती हैं और यहाँ पर उसके क्षेत्राधिकार में पड़ने वाले सभी सिविल तथा क्रिमिनल मामलों का ट्रायल इसी कोर्ट के माध्यम से किया जाता है। दोस्तों इन डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स की अध्यक्षता जिला न्यायाधीश करता है और इनका अपॉइंटमेंट स्टेट द्वारा किया जाता है। कुल मिलाकर इस video का सार ये है कि district courts plays an important role in the legal system, serving as the primary trial court for cases that fall under their jurisdiction. They play a crucial role in upholding the rule of law and ensuring that justice is served in accordance with the law. तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि इस video के माध्यम से आप District Court को समझ पाए होंगे। दोस्तों अगली video में हम आपको High Court के बारे में बताने वाले हैं। दोस्तों यदि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसी ही बहुत सारी जानकारी हम इस चैनल के माध्यम से आप तक पहुंचाने वाले हैं। मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद।